कविता का शीर्षक है प्रकृति एवं जल। इसके अंतर्गत मैंने जल और प्रकृति की सुंदरता और उसके अनेक रूपों का वर्णन करने का प्रयास किया है। प्रकृति के कितने अनोखे रंग, प्रकृति के कितने अनोखे रंग जल के विभिन्न रूपों के संग। प्रकृति की छटा बिखेरता जल, हर लेता सहज सबका मन। कभी जल दिखता आसमान सा नीला, कभी जल दिखता आसमान सा नीला, तो कभी चांदी सी छटा बिखेरता। प्रकृति के कितने अनोखे रंग जल के विभिन्न रूपों के संग। कभी पारदर्शी बन मन को लुभाता, कभी पारदर्शी बन मन को लुभाता, तो कभी मटमैला बन दिल को चुराता। प्रकृति का वर्णन करने में मानव है देखो असमर्थ, इसके गर्भ में छिपे रहस्यों को जानने में नहीं है समर्थ, जानने में नहीं है समर्थ। प्रकृति की निराली छटा देख होते हैं सब हैरान, इसकी सुंदरता को अक्षुण्ण रखने का किसका है काम। प्रकृति के कितने अनोखे रंग जल के विभिन्न रूपों के संग। प्रकृति का यह निशुल्क उपहार अगली पीढ़ी को दे पाएँगे, प्रकृति का यह निशुल्क उपहार अगली पीढ़ी को दे पाएँगे, अगर इसको बचाने का प्रयत्न करेंगे और करवाएँगे, प्रयत्न करेंगे और करवाएँगे। इसके रहस्यों को जानने की जितनी कोशिश मानव करता, उतना ही उसमें और अधिक उलझ कर रह जाता। प्रकृति अपने हृदय में रहस्यों के भंडार छुपाए बैठी है। मानव ने भी उन्हें जानने की जिद छेड़ी है, मानव ने भी उन्हें जानने की जिद छेड़ी है। लेकिन प्रकृति से छेड़छाड़ करना ठीक नहीं होगा, लेकिन प्रकृति से छेड़छाड़ करना ठीक नहीं होगा, वरना इसके कोप का भाजन बनना होगा, वरना इसके कोप का भाजन अवश्य बनना होगा। प्रकृति के कितने अनोखे रंग जल के विभिन्न रूपों के संग, प्रकृति के कितने अनोखे रंग जल के विभिन्न रूपों के संग, जल के विभिन्न रूपों के संग, जल के विभिन्न रूपों के संग।